हाय दोस्तों, आप में से बहुत लोग पूछ रहे थे कि fabric conditioner क्या होता है, कैसे इस्तेमाल करते हैं, इसे क्यों यूज़ करना चाहिए। तो एक बात तो क्लियर है कि हम में से बहुत लोग ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक fabric conditioner को इस्तेमाल नहीं किया है। इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें।
ओम योर हेल्पर. अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो इस रेड बटन पर दबा के हमें सब्सक्राइब कर दें।
आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। और एक बात और कि ये वीडियो स्पॉन्सर्ड नहीं है, मैंने इसे खुद से ख़रीदा है और मैं अब इसका ऑनेस्ट Review आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। दोस्तों यहाँ पे लिखा है कि ओनली डिटर्जेंट, सिर्फ डिटर्जेंट इस्तेमाल करने से आपके जो कपड़े के फाइबर्स हैं वो टैंगल हो जाते हैं, रफ हो जाते हैं, डल हो जाते हैं, लाइफलेस हो जाते हैं। ऐसा लग रहा है कि ये हेयर कंडीशनर के बारे में बात कर रहा है। अच्छा कोई नहीं, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे लिखा है कि फ्रेश फ्रेग्रेंस मिलेगा, शाइनिंग आएगी क्लोथ्स में, प्रोटेक्ट करेगा टेक्सचर को, रिटेन सॉफ्टनेस और परफेक्ट साइज बना के रखेगा आपके कपड़े का। ओके, तो चलिए इसे इस्तेमाल कैसे करना है ये पढ़ लेते हैं। अगर आप अपने हाथों से कपड़ों को धोने वाले हैं तो किस तरह से इस्तेमाल करना है इसके बारे में बताया हुआ है, पर आज मैं washing machine में से डाल के इस्तेमाल करने वाली हूँ। तो चलिए हम पढ़ लेते हैं इसे washing machine में कैसे इस्तेमाल करना है। बता दूँ कि बाय डिफ़ॉल्ट जो ऑटोमेटिक मशीन होता है, ऑटोमेटिक washing machine, उसमें दो बार रिंस होता है। तो इसमें क्या होता है कि इसमें ऐसा लिखा हुआ है कि आपको इसको automatic top load washing machine में तब डालना है जब फाइनल रिंस बाकी हो, जो लास्ट रिंस का साइकिल हो, तब उसमें आपको डालना है। और अगर आपके पास फ्रंट लोड है तो फ्रंट लोड washing machine जब एक बार स्टार्ट हो जाती है प्रोग्राम तो फिर तो वो नहीं खुलती है। इसलिए इसमें ऐसा लिखा है कि आप उसमें उसी वक्त डाल दे comfort को जब आप अपना डिटर्जेंट आप उसमें डाल रहे हो, लाइक डिटर्जेंट और comfort fabric conditioner दोनों एक साथ जाएगा। तो मैं एक चीज़ क्लियर कर देना चाहती हूँ कि जब भी आप नया नया washing machine लेते हैं, करीब छः महीने एक साल भर तक आप ना अपने washing machine को टारगेट बना लेते हो। आप क्या, मैंने भी खुद ऐसे ही काम किया है, मतलब कदम कदम पर अपने washing machine पर नज़र रखना, कितना पानी लेता है, अरे कितना टाइम लेता है, दो घंटे का साइकिल चार घंटे में कंप्लीट होता है, पानी भरने में इतना टाइम लगाता है, कितना ज़्यादा नॉइज़ करता है, अरे इतना पानी रिंस में बर्बाद करता है, वगैरह वगैरह चीज़ें हम अपने मशीन पे पूरा टारगेट बना के रखते हैं और इन सबको लेकर हम टेंशन में रहते हैं। और जैसे ही एक साल बीत जाता है ना दोस्तों, आप और हम सब नॉर्मल हो जाते हैं, क्योंकि हम समझ जाते हैं कि अगर आप मैनुअली 25 से 20 कपड़ों को धोओगे अच्छे से तो इतना पानी, इतना समय, इतना मेहनत, इतना डिटर्जेंट लगता ही है। तो मशीन कुछ ज़्यादा नहीं लेता है, वो नॉर्मल है, आप समझ जाओगे धीरे धीरे।
मेरे पास यहाँ पे fully automatic washing machine top load है और टॉप लोड में ऐसा लिखा है कि आप जब लास्ट रिंस का साइकिल हो तभी आप डालें comfort को। पर मैं अब इतनी एक्टिव नहीं रहती हूँ कि मैं चेक करूँ कि अब लास्ट रिंस साइकिल कब होने वाला है। तो फिर मैं लाइक जिस तरह से फ्रंट लोड में लिखा था कि डिटर्जेंट के साथ ही आप comfort को मिला दीजिए, तो मैं यहाँ वही सेम काम करने वाली हूँ। मैं comfort और डिटर्जेंट एक साथ डाल दे रही हूँ और देखती हूँ कि अब इसका रिज़ल्ट कैसा रहता है। वैसे मेरे, मैंने अभी washing machine में करीब पंद्रह से बीस कपड़े होंगे, और मैंने एक ढक्कन, पूरा एक बड़ा ढक्कन डाला है डिटर्जेंट का और आधा ढक्कन डाला है comfort का।
आधा ढक्कन डालने से कपड़ों में कोई खुशबू ही नहीं आई, कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा, इसलिए मैंने नेक्स्ट डे पूरा एक ढक्कन comfort डाला।
तो हाँ।
जिस दिन मैंने पूरा एक ढक्कन comfort डाला था उस दिन मैंने दो डबल साइज़ बेडशीट को धोया था।
उस दिन बेडशीट से अच्छी सी हल्की सी सुगंध आ रही थी। तीसरे दिन मैंने सोचा कि चलो अब इसे फाइनल रिंस के टाइम डाला जाए। तो जब 10 मिनट बाकी था, जब फाइनल रिंस होने वाला था, तब मैंने पूरा एक ढक्कन comfort मिला दिया।
फाइनल रिंस के टाइम मिलाने से बस यही फ़र्क पड़ा कि बाकी दिनों के मुकाबले आज के दिन ज़्यादा और खुशबू आ रही थी, थोड़ी फ्रेगरेंस ज़्यादा आ रही थी।
आपके जो नए कपड़े होते हैं, पार्टी वेयर्स होते हैं, उसमें आप कोई सा भी fabric conditioner ज़रूर डालें।